Bigg Boss के घर में हर बार, हर weekend ka vaar पे हम देखते हैं कि प्रियंका चाहर चौधरी की क्लास लगाई जाती है। बहुत ही बेतुकी सी चीजें होती है, एकदम लॉजिकलेस, पॉइंटलेस जो मुद्दे रहते हैं और ऐसा लगता है जानबूझकर टारगेट करने की कोशिश की जाती है, हर मुद्दे को उनकी तरफ घुमा दिया जाता है। अब ऐसे में कुछ लोगों को लगता है कि प्रियंका के लिए सिंपथी इकट्ठी की जा रही है कि हाय देखो बेचारी को हर हफ्ते डांट पड़ जाती है, है ना। तो दोस्तों इसी के बारे में आज बात करेंगे। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो जिन लोगों को लगता है कि प्रियंका के लिए सिंपथी इकट्ठी की जा रही है और मेकर्स का ये प्लान है कि हर हफ्ते हम प्रियंका को टारगेट करेंगे तो उसके लिए सिंपथी लेकर आएंगे, तो दोस्तों ऐसा नहीं है। एक तो सबसे पहली बात, आ, जो बाहर एक्टिव फैंडम्स हैं वो एक्टिव फैंडम्स किसके हैं सबसे ज्यादा? mc stan है, प्रियंका है, shiv thakare है, जिनका फैंडम बहुत ज्यादा एक्टिव है, है ना। और जो एक किस्म से अगर फैंडम के हिसाब से देखा जाए तो बाहर कंपीट कर रहे हैं, तो सिंपथी इकट्ठी करनी पड़ती है उसके लिए आ, जिसको लोग बाहर सपोर्ट ना कर रहे हो। लेकिन प्रियंका को ऑलरेडी लोग सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन एक तो है प्रियंका का फैंडम जो प्रियंका को सपोर्ट करेगा हर हालत में, है ना। एक होती है न्यूट्रल ऑडियंस। bigg boss के जो लोग हैं bigg boss को देखने वाले, वो मतलब भिन्न भिन्न प्रकार के लोग हैं। कोई होते हैं जो अपने फेवरेट कंटेस्टेंट को सपोर्ट करते हैं, कोई होते हैं जो गलत और सही चूज करके फिर उसकी तरफ जाते हैं कि कौन सही है कौन गलत है। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो जो वीक डेज है वहां एपिसोड नहीं देखते, सिर्फ weekend ka vaar देखने के लिए आते हैं। और weekend ka vaar में उनको क्या दिखाया जाता है कि salman khan हमेशा प्रियंका को टारगेट कर रहे हैं। अब भैया प्रियंका को गलत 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 बोला जा रहा है तो जो न्यूट्रल ऑडियंस है उनके दिमाग में ये चीज बैठ जाएगी कि जब इतना बोला जा रहा है, जब होस्ट इतना कह रहे हैं तो ये गलत ही होगी। तो ये कोई सिंपथी इकट्ठा नहीं करना है प्रियंका के लिए। आप लोग सोच रहे हो जो जिनको ये लगता है कि सिंपथी इकट्ठी की जा रही है, उल्टा जो न्यूट्रल ऑडियंस है उनके दिमाग में ये चीज डाली जा रही है कि ये लड़की गलत है, ये कंटेस्टेंट गलत है, तो इसको वोट नहीं करना। यहाँ कोई Reverse Psychology Nahi Hai दोस्तों, यहाँ पर ये बहुत सीधी बात, नो बकवास टाइप्स चीज है कि सिंपथी इकट्ठे करने की तो कुछ कुछ बात ही नहीं है यहाँ पे, है ना। जैसे कि मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया कि सिंपथी किसके लिए इकट्ठी की जाती है, लेकिन यहाँ न्यूट्रल ऑडियंस के दिमाग में एक फेक नैरेटिव सेट किया जा रहा है, एक दिमाग में एक बात डाली जा रही है ताकि उनको भटकाया जा सके। आप सभी को क्या है इस बारे में कहना, कमेंट्स में जरूर बताइए।